देश के राष्टपती श्रीमती द्रोपदी मुर्मों के ऊपर में जिस तरीके से अभध्र टिप्वणी की है वह निंदनिय है और दुर्भागेपूर्ण है आश्यर्ज की बात यह है कि पसिम बंगाल की सरकार ममता बनर जी की सरकार जो स्वाय में एक महिला मुख्यमंत्री है और उसके मंत्री मंडल के सदस्य खुलियाम तरीके से देश के महिला राष्टपती ट्राइबल प्रेसिडेंट के उपर में आदिवासी राष्टपती के उपर में इस तरह का अभध्र टिप्णी जिस टिप्णी को चाहे जितनी भी निंदा की जाये वो कम है और इससे या बात असपस रूप से जलगती है कि पसिम बंगाल की सरकार इस देश के साड़े दस करोड जनता आदिवासी जनता कि भावनाओं को आहद किया और देश बासियों को देख के लोकतांत्रिक परंपराओं को लोकतांत्रिक मुल्यों का हनन किया है और इस मामले में ममता बनर जी को स्वयम अपना असपस्टी करान देना चाहिए कि उसके मंत्री मंडल के एक मंत्री टीमसी के नेता आखिल गिरी ने इस तरह का बयान किसके कहने पर दिया है और ये किस तरह की बयान देकर इस तरह से अपमानित करने का अपमान जनक सब्दों का परियोग करते हुए नकेवल महिला रास्पती के रूप में ट्राइबल रास्पती के रूप में बलकि देश का अपमान कर रहा है हम सब जानते हैं कि राजपती का पद राजनीच से उपर होता है देश का सर्वोच पद होता है और दुनिया के लिए भारत का प्रतिनिधुतु हम देशबासियों का करता है ऐसे पद का अलोचना करना मैं समझता हूँ कि इस देश के लिए इस देश के जनता के लिए बहुत ही दुरभागे पून है मंत्री के बयान न केवल इस देश के लोकतांत्रिक मुल्यों का हनन कर रहा है बलके अंतर रास्टिय चबी को भी खराब करने का परियत्न किया है और इसलिए मैं यह कहूंगा कि ममता बनर जी को ऐसे मंत्री को तुरंट अपने मंत्री मंडल से बरखास्त करना चाहिए और इस तरह के बयानों के लिए देश के सामने माफी मागना चाहिए आप सबको इस बात की जानकारी होगी कि दुनिया में जो एथिनिक संख्या जो कही जाती है उस एथिनिक संख्या के सबसे बड़ा आबादी भारत में रहती है साड़े दस करोड जनता ट्राइबल इस देश में है और दुनिया में अभी तक बताया गया कि इस तरह से जो नोटिफाइड जो एथिनिक ग्रूप है वह एक तालिस करोड के लगवाग संख्या उसका तीस पर तीससत से अधीक भारत नित्रूत्य करता है वैसे परिवार वैसे समाज से वैसे लोगों के बीच से एक सुसील समवेदन सील महिला जब राष्टपती के पद को सुसोभीत करती है तो वैसे पदों पर ऐसे महिला को देख करके इनके अंदर एक तरीके से जिसे कहा जाए जलन होती है एक तरीके से पच्चता नहीं है और यह डिहाइड्रेशन का परिणाम है यह किसी ना किसी रूप में ऐसी भासाओं का परियोग करते हुए अपनी उस तरह की बातों को जिससे की उनके मन में उनके विचार में उनके चरीत्र में है वो दिखाते हैं और यह बयान असपस्ट रूप से यह दिखाता है कि पस्चिम बंगाल की सरकार देश में देश के आदिवासियों में और राज्य के पस्चिम बंगाल के भी आदिवासियों का सोसन करते रही है इसे बिल्कुल अस्पस्ट हो गया है कि एक संथाल समाज की महिला जो आज ऐसे पद को सुसोभित करते हुए दुनिया का नेतरूत्य कर रहे है भारत का सम्मान बढ़ रहा है अभी कुछ दिन पहले अंतरराश्टी अस्तर पर कई देशों के ऐसे जो जन जातिय समाज का आ जा अधिवासी का आ जाए ऐसे लोग आकर के लगातार सराहना कर रहे हैं कि भारत ने अपने लोकतांत्रिक मुल्यों को किस तरीके से सुरक्षित रखा है किस तरीके से मजबूत रखा है और किस तरीके से दुनिया के सामने बताने में सफल हुआ है कि वास्तमिक रूप से भार सर्व अस्पर्शी समावेशी और सब के साथ मिलकर के भारत एक है इसका संदेश देती है और इसलिए मैं घोर निंदा करता हूं कि सही दिवस के कारेकरम में जब वहां भाजपा का एक सही दिवस कारेकरम आयोजित किया गया था नंदी ग्राम में वहां आसांती घटाने के लिए वहां किसी तरीके से घटना घटे क्योंकि वहां की सरकार वहां की प्रसासन वहां के ऐसे गुंडे तबके के लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं कि भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं के उपर में हमला किया जाए वो इस तरीके से सड़यंत्र करके इस तरह के बयान दे करके और इस तरह का हंगामा करके नकेवल देश को अपमानित किया है बल्के वहां के कारेकर प्रताओं को भी प्रताडित करने का काम लगातार कर रहे हैं और इसलिए टीमसी के मंत्री को तुरंत इस्तफा देना चाहिए मंत्री मंडल से प्रखास्त करना चाहिए और ममताब अनर्जी जिसके मंत्री मंडल में यह मंत्री है देश के सामने माफी मांगना चाहिए कि पहली करना चाहिए कि उसके मंत्री मंडल के जो सदस्य है उन्होंने गलत किया है और उसको तुरंद बर्खास्त करना चाहिए